हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मेरा नाम गायत्री आसरी है और आज की इस वीडियो में मैं आपको Instagram viral blouse का डिज़ाइन बताने वाली हूँ। देखिए, इसमें आप पैड कैसे लगाओगे वो भी मैं बताने वाली हूँ। इसमें किस तरह से आपको लगाना होगा प्रोसेस बताऊँगी। और ये ब्लाउज़ काफ़ी चला हुआ है और इसकी वीडियो लोग डाल भी रहे हैं, लेकिन प्रॉपर ढंग से नहीं बता रहे हैं। लेकिन मेरी वीडियो तो अधिकतर बिगनर्स के लिए ही बनती है ना, तो इसलिए मैं इसमें आपको पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ, समझाने वाली हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, देखिएगा ज़रूर अगर आपको ये वाला डिज़ाइन बनाना है तो। अगर आप नए हो चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मेरी वीडियो अधिकतर बिगिनर्स के लिए बनती है। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और मेरा काम आप लोगों को सिलाई सिखाना है। तो चलिए मैं बता देती हूँ कि ये ब्लाउज़ आपको किस तरह और कैसे बनाना है। देखिए, इस ब्लाउज़ में सिर्फ आगे की तरफ मैं दो, दो जो है डाट बनाने वाली हूँ, उस हिसाब से मुझे ये ब्लाउज़ बनाना है, ठीक है। तो देखिए, इसके लिए अस्तर के कपड़े पे आपको निशान लगाना होगा, मेन फैब्रिक पे नहीं। तो मैंने यहाँ पे कपड़े को फोल्ड कर लिया। जैसे सिंपल जो दो डाट वाले ब्लाउज़ का निशान लगते हैं ना, वही निशान आपको यहाँ पे लगाने हैं। मैंने ग्यारह इंच इसकी चौड़ाई रखी है फोल्ड करने के बाद। सबसे पहले ऊपर से आपको सीधा निशान लगाना होता है। उसके बाद देखिए नीचे इसमें ना डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बेल्ट जुड़ेगी अलग से, तो इस हिसाब से आपको लंबाई रखनी है। मैंने चौदह इंच रखी यहाँ पे रखी है, मुझे ना थोड़ा लंबा ही ब्लाउज बनाना है, ठीक है। अब इसके बाद इस निशान को मैं सीधा कर लूँगी। अब सबसे पहले आपको तीरे का निशान लगाना है, तो मैं यहाँ पे छः इंच का तीरा रखूँगी, आप अपने अनुसार रख सकते हो, ठीक। उसके बाद मैं साढ़े पाँच इंच आर्म होल की लंबाई रखूँगी, क्योंकि ये ब्लाउज है, इसका आर्म होल जो है छोटा होता है इसलिए, ठीक है। इसके बाद आपको ये वाली लाइन जो है चेस्ट वाली लाइन को खींच लेना है, आर्म होल की और चेस्ट वाली लाइन को। जैसे ब्लाउज आप अगर आपको आता है तो आप बनाते होंगे। तो मैंने ये लाइन लगा ली। उसके बाद आपको फिटिंग का निशान लगाना ब्लाउज़ के अंदर, तो वो मैंने मैंने यहाँ पे फिटिंग का निशान लगा ली। इसके बाद देखिए आर्म होल की गोलाई के लिए मैंने पौना इंच का निशान लगाया। उसके बाद यहाँ पे आपको गोलाई करनी होती है। ऊपर से मैंने जो है क्वार्टर इंच डाउन किया, आप आधा इंच भी कर सकते हो। और जो है पौने तीन इंच का मैंने गले का निशान लगाया है। उसके बाद शोल्डर को डाउन करेंगे क्वार्टर इंच। उसके बाद आपको गोलाई करनी होती है। यहाँ पे सेंटर का निशान लगाने के बाद इस प्रकार गोलाई करनी होती है, जैसे कमीज में मैं बताती हूँ ना कई बार वैसे। उसके बाद मार्जिन लेना है, नीचे आपको फिटिंग का निशान लगाना कमर का, ठीक है, फोर्थ भाग करने के बाद कमर का। उसके बाद डेढ़ इंच मैंने डाट का लिया है और डेढ़ इंच ही मैंने जो है मार्जिन रखा है। उसके बाद मार्जिन के निशान को मिला लेना है, फिटिंग के निशान को भी आपको मिला लेना है। अब यहाँ पे देखिए डाट की चौड़ाई मैं साढ़े तीन इंच रखूंगी, आप अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हो। और डेढ़ इंच है ना मैंने लिया था ना, वो दोनों में डिवाइड कर दूंगी डाट के दोनों तरफ। एपेक्स पॉइंट का निशान लगाऊंगी दस इंच का, आप अपने अकॉर्डिंग लगाइए चेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके अनुसार जो है मैं साढ़े तीन इंच का निशान लगाऊंगी और इस जो डाट वाली लाइन को सीधा कर देंगे। उसके बाद देखिए ये मैंने सवा दो इंच का निशान लगाया डाट के नीचे, ठीक है। उसके बाद देखिए इसको यहाँ से सीधा करना होता है, उसके बाद ऊपर से आपको तिरछा करना होता है। डाट की जो सिलाई होती है वो इस प्रकार लगती है अगर आपने डाट जो है चौड़ी रखी है तो।
अब इसके बाद आगे वाले आर्म होल की आपको कटाई करनी है तो निशान लगाना होगा, क्योंकि मैं आगे वाला पल्ला बना रही हूँ। अब इसके बाद देखिए मैंने गले की चौड़ाई यहाँ पे पौने तीन इंच रखी है, लंबाई छः इंच रखी है और नीचे से मैंने जो पौने तीन इंच रखी है, बॉक्स बनाया है और यहाँ पे मैंने डिजाइन बनाया, ढाई इंच का निशान लगाया, उसको तिरछा मिलाया है। यहाँ पे मैंने cutting कर लिया था, मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने इस प्रकार गला cutting कर लिया है, ठीक है। आपको करना है इस प्रकार। इसके बाद फिटिंग पे आपको नोचस लगाना है, नीचे भी ऊपर भी, और डाट का भी आपको नोचस लगाना है। तीनों ही आपको निशान लगाने होंगे, जब आप सिलाई करोगे ना तो आसानी होगी। अब इसके बाद डाट का निशान दूसरी तरफ कैसे लोगे, इसको इस प्रकार फोल्ड करोगे, तो मैंने पहले लगा लिया था तो मैं आपको यहाँ पर वापस बता रही हूँ। तो देखिए इस प्रकार आपको थपथपाना थोड़ा, तो निशान आपका दूसरी तरफ भी आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए डाट की सिलाई आपको कैसे करनी है वो बाकी बातें मैं आपको मशीन पे बताती हूँ। देखिए आपको डाट को इस प्रकार फोल्ड करना, पकड़ना है और जहाँ मैंने कट लगाया ना, कट को आपस में मिलाना है। मिलाने के बाद आपको पहले थोड़ी सीधी सिलाई लगानी है, उसके बाद हल्का सा आपको टर्न करना है मशीन, मतलब मशीन को, उसके बाद थोड़ा सा कपड़े को टर्न करना, सॉरी, उसके बाद आपको सिलाई लगा देनी है, ठीक है। तो मैंने सिलाई लगा दी। इसी प्रकार आपको दूसरी साइड जो है सिलाई लगानी है, ठीक है। तो इसके बाद आपको क्या करना होगा, आगे मैं पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ। देखिए वीडियो में पूरा एक एक बात को, पॉइंट को आपको समझना, देखना, तभी आप ये ब्लाउज़ बना सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा ये मुश्किल होता है ब्लाउज़ बनाना। तो मैंने ये डाट लगा ली। अब इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे कपड़ा लिया डबल के अंदर, ये मेरा बाईस इंच का, आप बीस इंच का भी ले सकते हो, इसमें कपड़ा ज़्यादा लगता है। इसका मैंने सेंटर पॉइंट निकाल लिया है, ठीक है। और ये सेंटर पॉइंट निकालने के बाद पहले मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई का निशान लगाऊंगी पौने तीन इंच का, उसके बाद गले की लंबाई का भी मैं निशान लगाऊंगी, क्योंकि ये जो कपड़ा है वो गले पे अटैच होने वाला है। वो कैसे होगा, तो ये निशाना आपको सेंटर का पॉइंट निकालना ज़रूरी है, क्योंकि ब्लाउज़ पे जो है ना अस्तर पे cutting हो चुकी है गले की, तो गला ज़्यादा चौड़ा ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे कपड़े पे आपको निशान लगाना होगा पहले, ठीक है। तो मैंने इस प्रकार ये सेंटर का निशान लगा लिया और ये मैंने पौने पौने तीन इंच का निशान लगा लिया, ठीक है। अब इसके बाद आपको जो सेंटर वाली लाइन है उसकी सेंटर वाली लाइन लगा लेनी है और जो अस्तर आपने cutting किया ना आपको इसके ऊपर रखना है, सेंटर को सेंटर से मिलाना है, कट को कट से मिलाना है। उसके बाद ये आपको सिलाई लगानी होती है, जैसे गला बनाते हो ना आप, क्योंकि इसमें गले की cutting हो चुकी है ना, इसलिए आपको ये प्रोसेस करना ज़रूरी होगा। अगर आप बिगनर्स हो तो आपको पक्का ही करना होगा, ठीक है। तो मैंने ये सेट कर लिया, पिने लगा लिया। इसके बाद आपको सिलाई लगानी होती है यहाँ पे। तो ये प्रोसेस मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अगर आप बिगनर्स हो ना तो बड़ी आसानी के साथ बना सकते हो, क्योंकि ऐसी बातें ना जो वीडियो में कोई बताता नहीं है। और मैं इसमें ना ये ब्लाउज़ कैसे बनता पूरा प्रोसेस आसानी के साथ ही बताऊँगी। और ये मेरा कपड़ा ना ज़्यादा था, इसमें कपड़ा आपका ज़्यादा भी लगेगा, ये भी ध्यान रखिएगा। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली है गले के ऊपर। अब ध्यान से यहाँ पे बात सुनिएगा, अगर आपका कपड़ा पतला है, मेन फैब्रिक छिकने वाला कपड़ा ना, तो फिर आपको क्या करना, अंदर से आपको थोड़ा थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा लेते हुए cutting करनी है गले की, वरना ये क्या छिक जाता है कपड़ा, बाद में आपको दिक्कत भी प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा लेके इसकी cutting भी कर ली है। नोचस लगाना है, नोचस लगाने के बाद इसको सीधा करना है, यानी कि ब्लाउज़ को पीछे की तरफ मैं ले जाऊंगी और उसके बाद आपको गले के ऊपर दा वाली सिलाई लगानी होगी।
और ये सिलाई किस पे लगेगी, अस्तर के ऊपर लगेगी, मेन फैब्रिक पे नहीं, अस्तर के ऊपर। और ये मैं कई बार आपको बताती भी हूँ, जैसे आप कोई कुर्ती में गला बनाते हो, किसी में भी बनाते हो ना, तो ये दाब वाली सिलाई आपको लगानी ज़रूरी होती है, इससे फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है। अगर आप, आप बिगनर्स हो ना तो ये सिलाई ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। मैंने ये सिलाई लगा ली है इसके ऊपर। अब इसके बाद मैं इसको सही कर लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ। तो ऊपर से आप देखिए एक पैर की सिलाई भी लगा सकते हो, प्रेस कर सकते हो इसके ऊपर अच्छी तरह, तो मैं कर लेती हूँ, उसके बाद आपको बताती हूँ। तो मैंने यहाँ प्रेस कर लिया। अब देखिए ये कपड़ा मेरा इतना पूरे ब्लाउज़ का कपड़ा था, ये सत्तर सेंटीमीटर था, ऊपर मेन फैब्रिक है जो। अब इसमें देखिए पैड कैसे लगाओगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे डार्ट लगाई हुई, मैंने पैड लिया है, यहाँ पे थोड़ा सा लाइट नहीं आ रहा है ढंग से, तो सॉरी उसके लिए। तो देखिए पैड को लेना है, उसके बाद आपको पैड को फोल्ड करना है, फोर फोल्ड कर लेना है, और जो बीच में आपका सेंटर है वहाँ पे आपको निशान लगाना है अच्छी तरह से, जिससे आपका सेंटर पॉइंट निकल जाएगा। दोनों तरफ ही लगाना, अंदर की तरफ और बाहर की तरफ, ठीक है। उसके बाद उस पॉइंट को आपको डार्ट वाला पॉइंट है ना, उस पॉइंट के साथ आपको मिला देना, वहाँ पे आपको पिन लगा देनी है, ठीक है। पिन लगाने के बाद यहाँ पे बता रही हूँ किस तरह से आपको पिन लगानी है, पिन लगानी है। उसके बाद देखिए अगर आप पैड लगाना चाहते हो, मैं इसमें पैड नहीं लगाऊंगी, आपको सिर्फ प्रोसेस बता रही हूँ, ठीक है। मैंने पैड लगा दिया, इसी प्रकार दूसरा पैड लगाना है। और इस पर आप सिलाई कैसे करोगे, मतलब अगर आपको पैड लगाना हो तो कैसे बनाओगे, तो इसके लिए आपको दो अस्तर चाहिएंगे, एक नीचे एक, एक ऊपर। जैसे मैंने एक लिया ना, आपको दो लेने पड़ेंगे और इस प्रकार आपको सेट करना पड़ेगा। और आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार की तरफ हो जाएगा, यानी कि पैड दोनों के बीच में होगा। उसके बाद आप गोलाई में Round में सिलाई लगा सकते हो, या फिर जो मैंने डार्ट लगाई है ना, डार्ट के साइड में भी आप सिलाई इस प्रकार जो है लगा सकते हो नीचे की तरफ। इस तरह से ही भी जो है ये पैड अटैच होता है। लेकिन पैड मैं इसमें अटैच नहीं करने वाली, मैं सिर्फ आपको प्रोसेस बता रही हूँ। इसमें पैड को मैं अटैच रहने दूंगी क्योंकि मुझे डिजाइन बताना ना आपको। तो देखिए सबसे पहले आपको सेंटर का निशान लगाना होता है ताकि कपड़ा आपका दोनों तरफ इक्वल में डिवाइड हो जाए, ठीक है। कपड़े को अच्छी तरह सेट कर लीजिएगा, नीचे वाले अस्तर को भी सेंटर से मिलाना होगा। ऊपर से आप पिन्ने लगा लीजिएगा ताकि आपका कपड़ा बिल्कुल भी ना हिले। सेंटर में भी आपको पिन लगानी है। पिन लगाने के बाद यहाँ पे आपको प्लीट्स बनानी है और प्लीट्स आपको तिरछे में बनानी है। दो या डेढ़ इंच का कपड़ा आपको उठाना तिरछे के अंदर और इस प्रकार आपको रखना है और आपको यहाँ पे पिन्ने लगा लेनी है आर्म होल की तरफ भी और नीचे जो सेंटर पॉइंट मैंने लगाया ना वहाँ पे आप पिन लगा लीजिए। और देखिए ये बिना पैड के प्लीट्स कभी भी मत बनाइएगा, क्योंकि बिना पैड के आप प्लीट बताओ बनाओगे ना तो आपकी जो प्लीट्स है ना सपाट हो जाएगा, आपका ब्लाउज सीधा हो जाएगा और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, भद्दा लगेगा। तो आपको पैड लगाने के बाद ये प्लीट्स डालनी है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना। अगर आप पहली बार ये बना रहे हो ना ब्लाउज़ तो फिर आपको क्या करना है, रफ कपड़े पे बना कर देखना है, क्योंकि ये ब्लाउज़ बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़ा सेट जो है कम ही आता है। जब एक बार आप बना लोगे ना तो दूसरी बार आपसे अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे चार प्लीट बनाई है, आप तीन प्लीट्स भी जो है यहाँ पे बना सकते हो और एक जैसी प्लीट्स बनानी है, एक जैसा आपको कपड़ा उठाना है, ठीक। तो मैंने यहाँ पे एक तरफ प्लीट बना ली है, दूसरी तरफ भी मैं बना के आपको दिखा देती हूँ, सेम तरीके से ही बनानी है दूसरी साइड भी। और देखिए इस प्लीट्स को बनाने के बाद मैं बाद में इसको सेट करना भी सिखाऊंगी, किस तरह से इसको बाद में सेट करना भी होता है। देखिए ये जो ब्लाउज़ होता है ना वो डम्मी पर ही बनता है, क्योंकि बिना डम्मी के ये ब्लाउज़ नहीं बनता है।
लेकिन मैं यहाँ पे आपको पैड लगा के ब्लाउज़ बनाना सिखा रही हूँ। और कई जो लोग वीडियो डाल रहे हैं वो बिना पैड के ही सपाट में ही जो है जो है ये प्लीट्स बनाकर वीडियो डाल रहे हैं, लेकिन वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है ब्लाउज है उसमें, मतलब बता तो रहे हैं लेकिन वो ब्लाउज बनने में, दिखने में, लुक वाइज आपको ऐसे सामने से अच्छा दिख जाएगा, लेकिन पहनने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा वो। तो मैंने ये प्लीट्स बना दी है और देखिए प्लीट्स आपकी शोल्डर में एक जैसी होनी चाहिए, ऊपर जो है इसकी मतलब आमने सामने होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको सेट करनी है वापस। देखिए मैं कैसे सेट कर रही हूँ प्लीट्स को। पहले मैं ये पिनें निकाल लेती हूँ सारी, तो मैं एक साइड से पहले सेट करूँगी। आपको क्या करना है, सारी प्लीटों को एक साथ अच्छी तरह से सेट कर लेना और सेंटर के अंदर इसको अटैच करना है। यहाँ पे आप पहले पिन लगा लीजिएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे पिन लगा लिया है, ठीक है। इसी प्रकार दूसरी तरफ है ना, दूसरे साइड की मैं पहले पिनें निकाल जो है निकाल लेती हूँ, उसके बाद अच्छी तरह प्लीटों को लूँगी और लेने के बाद वापस सेट करूँगी, पिनें लगा लूँगी। इसी प्रकार आपको आर्म होल पर भी करनी है सेट अच्छी तरह से। देखिए मैं इस प्रकार ये पीछे से आपका इस प्रकार दिखेगा। अब इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए आपको थोड़ी थोड़ी cutting कर देनी है, ठीक है। बराबर नहीं करनी है, पहले एक्स्ट्रा कपड़ा जो है मेन फैब्रिक का रखना, उसके बाद cutting करनी है। और देखिए मैंने यहाँ पे पैड लगा के रखा ताकि आपको समझ में आ जाए कि पैड के जब आप अटैच करोगे तो आपको कैसे ब्लाउज बनाना होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे पैड अटैच नहीं करूँगी। तो अब इसके बाद आपको पूरी तरफ चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैं इसे पूरे पे ना चारों तरफ से सिलाई लगा दूंगी। तो देखिए अगर आपको पैड अटैच करना है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि आपको दो अस्तर का यूज़ करना होगा, इसमें दो अस्तर लगेंगे अगर आपको पैड लगाना हो तो। तो उसके बाद आप ब्लाउज़ बनाइएगा पैड वाला। और देखिए अभी तक आपने वीडियो को ना लाइक नहीं किया, फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना, आप भूल गए हो और सब्सक्राइब करना भी भूल गए हो। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा ना उसकी cutting कर देनी है, जो चारों तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा होगा। उसके बाद मैं आगे और बताऊंगी आपको करना क्या है, इसकी प्लीट्स को कैसे सेट करना होता है प्रेस के द्वारा, वो भी मैं बताने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहेगा, आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। तो मैंने इसकी जो cutting भी कर ली है। अब इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे जो चार इंच चौड़ी पट्टी ली है, क्योंकि मुझे डेढ़ इंच चौड़ी बेल्ट बनानी है, इसलिए अस्तर का कपड़ा लिया है। और जो इसकी जो चौड़ाई होती है ना, जो चौड़ाई होती है वो मैंने कमर के अनुसार लिया, ब्लाउज़ के कमर के अनुसार। नीचे मेरा मेन फैब्रिक है, इसके चारों तरफ आपको कच्चा टांका लगाना है, इसको दोनों को अटैच करना है। तो देखिए इस पट्टी को अटैच करने का एकदम सिंपल तरीका बताऊंगी और मैं काफ़ी बार बता चुकी हूँ, मैं जब ड्रेसें बनाती हूँ तब। तो देखिए इस जो पट्टी को मैं सीधा रखूँगी नीचे की तरफ, उसके बाद ब्लाउज़ को ऊपर रखूँगी और कमर की साइड आपको सिलाई लगानी है, आधा इंच कपड़ा दबाव में देते हुए। जैसे आप अफगानी सलवार में नीचे जो पहुंचा बनाते हो ना, सेम प्रोसेस यहाँ पे वही है, कोई अलग नहीं है। इसलिए मैं बोलती हूँ आपको अगर बेसिक तरीका आता है ना तो आप कोई भी कुछ भी कर सकते हो। अब इसके ऊपर आपको क्या पट्टी को सीधा, मतलब मैंने सीधा कर लिया, उसके ऊपर आपको दाब वाली सिलाई लगानी है ताकि जो पट्टी है ना आपकी अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगी।
ठीक, उसके बाद करना क्या, देखिए इस पट्टी को आपको फोल्ड करना, इसके ऊपर आपको टर्न कर लेना। इसमें आप गोटा जो है लेस लगा सकते हो, बिना गोटा लेस के भी बना सकते हो। मैं इसमें गोटा लेस लगाऊंगी, ठीक है। तो ये गोटा लेस है ना वो इसके अंदर रखूंगी, इसके अंदर रखते हुए ऊपर से आपको सिलाई लगानी है किनारे किनारे। और जो ये वाला तरीका ना आप अफगानी सलवार में भी यूज़ करते हो, और जब स्लीव बनाते हो स्लीव में ये वाला तरीका यूज़ होता है, मतलब ये तरीका हर कहीं आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने ये सिलाई लगा दी है। एक्स्ट्रा कपड़े की आप cutting करिएगा, प्रेस कैसे करनी है वो भी देख लीजिएगा। देखिए पैड को मैंने हटाया नहीं है, पैड के नीचे आपको कपड़े को रोल करके रखना ताकि वो सॉलिड रहे, प्रेस अच्छी तरह से हो जाए। प्लीट्स के ऊपर दोनों तरफ से आपको प्लीट्स के ऊपर अच्छी तरह से प्रेस कर लेनी है और प्रेस चेक कर लीजिएगा आपकी प्रेस ज़्यादा गर्म ना हो ताकि आपका ब्लाउज़ ना जल जाए। तो इस प्रकार आप डिज़ाइन बना सकते हो ब्लाउज़ का बड़ी आसानी के साथ। अब मैंने इसमें बटन लगा दिया। अब इसके बाद बटन आप पूरे में भी लगा सकते हो यहाँ पे। तो इस प्रकार मैंने यहाँ पे आपको प्रोसेस बताने की अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट कोशिश की है। मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा और आप ये बता सकते हो कि आपको कितना समझ आया है कि नहीं आया है, ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी कि नहीं लगी, और मेरे समझाने का मेथड आपको कैसा लगा, अच्छा लगा कि नहीं लगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगर आपको आसानी के साथ और भी ड्रेसेस सीखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लेना, क्योंकि मेरा काम आप लोगों को सिलाई सिखाना है, वो भी आसानी के साथ। मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।